एवरीवन, मैंने बहुत दिनों से वीडियोस अपलोड नहीं की है ना, आप लोग को बहुत गुस्सा आ रहा होगा, बट मैं क्या कर सकती हूँ। अचानक मेरी हेल्थ बहुत ज़्यादा खराब हो गई थी, पर मेरी फैमिली ने मेरा बहुत अच्छे से ध्यान रखा और साथ साथ मैंने आपके लवली और क्यूट विशेस भी पढ़े, जिसे पढ़ने के बाद मुझे सच में बहुत अच्छा फील हुआ। Guys, thank you so much for your lovely wishes and उन लोगों का जिन लोगों ने मेरी इतनी केयर की। इसी तरह अपना प्यार और अपना सपोर्ट मेरे और मेरे चैनल के लिए बनाए रखिएगा। I hope कि अब आगे कोई प्रॉब्लम्स नहीं होगी और मैं रेगुलर वीडियोस अपलोड कर पाऊंगी। तो अब आप लोगों का ज्यादा समय न लेते हुए एक्सप्लेनेशन शुरू करती हूँ। शाखोई का फ्रेंड उससे कहता है, तुम्हें उन लोगों पर दया आ रही है, तुम उन ह्यूमंस के लिए हमें धोखा देना चाहते हो, हमारे पास वापस जाने के लिए सिर्फ यही एक साल है। शाखोई कहता है, मैं अपने किंगडम के लोगों को धोखा नहीं दे रहा हूँ, लेकिन मैंने इससे पहले कभी भी जांग चिन को ऐसे रोते हुए नहीं देखा है। उसकी हालत अभी भी बहुत बुरी है और उसका भाई, उसने अपनी लाइन कंप्लीट नहीं की थी। तभी उसका फ्रेंड उससे कहता है, ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता, मेरे बारे में सोचो, मेरे साथ क्या हुआ था। मैं भी अपने ऑनर से प्यार करता था, मुझे लगता था कि उसे मेरी जरूरत है। मैं उन ह्यूमंस को वीक समझता था, मैं तो उससे बात भी करना चाहता था जब उसका उसके लवर के साथ ब्रेकअप हुआ था, पर मैंने ऐसा नहीं किया। और जब उसकी शादी हुई तो उसने मुझे छोड़ दिया, जैसे उसे मेरी कोई परवाह नहीं है, क्योंकि उसे एक न्यू फैमिली मिल गई थी। हमारे साथ ऐसा ही होता है, हम उनके लिए इम्पोर्टेंस नहीं रखते, वो केवल अपनी फैमिली की चिंता करते हैं। और जांग चिन को भी बस अपने भाई की फिक्र है, तुम्हारी नहीं। तुम मेरे लिए मेरे रियल ब्रदर की तरह हो, इसलिए तुमसे कह रहा हूँ मेरे साथ अपने किंगडम वापस चलो। शाखोई कहता है, हर ह्यूमंस अलग होते हैं। उसका फ्रेंड कहता है, वो प्रूव कर सकता है कि सभी ह्यूमंस एक जैसे ही होते हैं। शाखोई का फ्रेंड कहता है, हम ये थ्री स्टेप से पता लगा सकते हैं जिसमें ह्यूमंस की एक्टिविटी इन्वॉल्व है। पहला स्टेप होगा इंटीमेसी, जिसमें जियांग चिंग जब ऑफिस से घर वापस आती है तो जंगशा उसका स्वीटली welcome करता है और उसे हग करने वाला था, पर जियांग चिंग को उसे देखकर शौक लगता है, लाइक इसे क्या हो गया है। वो अपना पर्स उसकी तरफ फेंक देती है और शाखोई को ढूंढने लगती है। अगले सीन में जांग चिन ने शाखोई को पकड़ा हुआ था और तीनों सोफे पर बैठे हुए थे। जंगशा को जलन हो रही थी कि उसकी बहन उसे कभी भी हक नहीं करती है, पर शाखोई को हमेशा हक करती है और उसे अपने पास ही रखती है। शाखोई अपने फ्रेंड से कहता है कि वो पहला स्टेप जीत गया है। जंगशा कहता है उसे विश्वास नहीं होता, उसकी बहन शाखोई को उससे ज्यादा प्यार करती है। शाखोई का फ्रेंड कहता है दूसरे स्टेप में उन दोनों को जियांग चेन को परेशान करना है और देखना है कि वो किस पर ज्यादा नाराज होती है। दोनों मिलकर घर का सारा सामान फैला देते हैं, जिसे देखकर जियांग चेन को गुस्सा आता है। जंगशा कहता है ये सब शाखोई ने किया है, लेकिन जियांग चिन उस पर ही चिल्लाने लगती है और उसे बाहर यार्ड में सोने को कहती है। शाखोई कहता है उसने सेकंड स्टेप भी जीत लिया है। उसका फ्रेंड कहता है जब तक वो तीनों स्टेप में पास नहीं हो जाता तब तक वह ऐसा नहीं कह सकता, और वहाँ से चला जाता है। जंगशा शाखोई के क्लोज जाकर बैठ जाता है और उसे अपना ब्लैंकेट उड़ाने को कहता है, ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है, तुम्हारी वजह से ही मुझे यहाँ बाहर यार्ड में सोना पड़ रहा है, तो तुम्हें इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी तो लेनी होगी। और उसका ब्लैंकेट ओढ़ लेता है।
अगली सुबह जंगशा को पूरी रात बाहर रहने की वजह से सर्दी लग गई थी। शाखोई उसे वार्म वाटर ला कर देता है। जंगशा कहता है तुम मुझे लेकर कौन से हो? शाखोई कहता है उसे चिंता है कि कहीं उसकी सर्दी उसे न लग जाए। दोनों बातें कर रहे थे तभी उसका फ्रेंड वहां आता है और उससे कहता है कि उन दोनों को पता लगाना होगा कि जांगचिन उन दोनों में से किसकी ज्यादा केयर करती है। उसने एक सीरीज में देखा था कि हर ह्यूमंस की कोई न कोई वीकनेस जरूर होती है जिसकी वजह से वो कुछ भी करने को तैयार हो जाते हैं। जंगशा कहता है कहीं वो उसके घर को जलाने की बात तो नहीं कह रहा है और शाखोई से कहता है अगर उसे पता चला कि उसकी बहन उसकी ज्यादा केयर करती है तो क्या वो हमेशा के लिए यहीं रुक जाएगा। शाखोई कहता है उसे पता नहीं, लेकिन एक बात वो जानता है कि जांगचिन बहुत अच्छी है, वो बिल्कुल भी ऐसी नहीं है जैसी वो दिखती है, वो अंदर से बहुत सॉफ्ट हार्टेड है। जंगशा कहता है वो अपनी बहन के साथ नहीं रहना चाहता क्योंकि वो हमेशा उस पर गुस्सा करती रहती है। शाखोई कहता है उसे अपनी बहन को एटलीस्ट अपने अब्रॉड जाने के बारे में तो बता देना चाहिए। जंगशा कहता है वह ऐसा नहीं कर सकता, अगर उसने ऐसा किया तो क्या उसकी बहन उसे जिंदा छोड़ेगी। दोनों किचन में होते हैं तभी जांगचिन आती है। वो जंगशा से कहती है तुम्हारे टीचर ने बताया कि तुम अब्रॉड जाकर स्टडी करना चाहते हो, तुम मुझसे ये बात और कब तक छुपाना चाहते थे। ऐसा कहने के बाद वो उसे वो एप्लीकेशन फॉर्म दिखाती है जिसके बारे में शाखोई को पहले से ही पता था। जंगशा कहता है अगर वो उसे बता देता तो क्या वो उसे जाने देती, वो हमेशा उस पर चिल्लाती रहती है और उसे डांटती रहती है। जियांगचिंग कहती है वो इतना हार्डवर्क सिर्फ उसके लिए ही करती है और वो उसे अकेला छोड़कर जाना चाहता है। ऐसा कहने के बाद वो रूम में चली जाती है। शाखोई उससे पूछता है क्या हुआ। जंगशा कहता है उसकी बहन को उसके अब्रॉड जाने के बारे में पता चल गया है। शाखोई कहता है उसे अपनी बहन से इस तरह बात नहीं करनी चाहिए थी। तभी वो लोग देखते हैं कि किचन से धुआं निकल रहा था। उसके फ्रेंड ने वहां आग लगा दी थी। वो दोनों मिलकर उस आग को बुझाते हैं जिसमें शाखोई का हाथ जल जाता है। जंगशा कहता है तुम स्टूपिड कैट अपना ध्यान रखा करो। तभी जांगचिन आती है और जंगशा का हाथ पकड़कर वहां से ले जाती है। शाखोई वहां अकेला रह जाता है और उसे उसकी फ्रेंड की बात याद आती है जब उसने कहा था कि ह्यूमंस हमारी परवाह नहीं करते हैं। हमें एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है जिसमें शाखोई जांगचिन से पहली बार मिला था। जांगचिन उसे अपने घर लेकर जाती है और उससे कहती है कि अब से वो अपनी बड़ी बहन के साथ रहेगा। यहाँ पर फ्लैशबैक खत्म हो जाता है। दूसरी तरफ जांगचिंग जंगशा से कहती है तुमने ऐसा क्यों किया। जंगशा उससे कहता है उसे पहले उसकी परवाह करनी चाहिए जो डिजर्व करता है। उसे शाखोई को भी बाहर लाना चाहिए था जिसे उसने वहाँ मरने के लिए छोड़ दिया। जांगचिंग कहती है तुम ये क्या कह रहे हो, तुम मेरे इकलौते भाई हो और तुम्हें उस कैट की चिंता हो रही है। जंगशा अपना सामान लेकर बाहर आता है और अपनी बहन से कहता है कि उसे शाखोई को बाहर लेकर आना चाहिए जिसे उसने वहीं छोड़ दिया था। ऐसा कहने के बाद वो वहाँ से चला जाता है। शाखोई भी जा चुका था। अगली मॉर्निंग जांगचिंग एक रिकॉर्डर में अपने थॉट्स रिकॉर्ड करती है जिसमें वो अपने पेरेंट्स को बहुत मिस कर रही थी। Then शाखोई के लिए फूड रखती है और अपने ऑफिस चली जाती है। उसके जाने के बाद शाखोई वहाँ आता है। वो जाने से पहले एक बार पूरे घर को देखना चाहता था।
जब वो जांगचिंग के रूम में जाता है तो उसके पिलो के नीचे उसे वही रिकॉर्डर मिलता है। उसके मैसेज को सुनने के बाद वो तुरंत जंगशा को ढूंढने जा रहा था। तभी अचानक रास्ते में उसे उसका फ्रेंड मिल जाता है। वो उससे कहता है मेरे साथ वापस चलो। शाखोई कहता है पहले उसे जंगशा को ढूंढना है और शाखोई जंगशा को वही रिकॉर्डर सुनाता है और कहता है उसकी बहन उससे बहुत प्यार करती है, उसे अपने घर वापस जाना चाहिए। जंगशा कहता है लेकिन वो घर छोड़कर आ गया है। उन दोनों की बातें उसका फ्रेंड सुन रहा था। वो मन में कहता है ये जंगशा कभी भी शाखोई को उसके साथ वापस नहीं जाने देगा। शाखोई फिर उसी रेस्टोरेंट में बैठा हुआ था जहां वो अपने फ्रेंड के साथ ड्रिंक किया करता था। वो वहाँ के वेटर से उसके बारे में पूछता है तो वो वेटर उसे बताता है कि आज उसका वो फ्रेंड यहाँ नहीं आया है। शाखोई समझ जाता है जरूर उसके दिमाग में कुछ चल रहा होगा। जंगशा को देखते हैं जो कहीं जा रहा था। तभी उसका फ्रेंड उसे पीछे से मारने की कोशिश करता है, पर अचानक वहाँ शाखोई आ जाता है और उसे बचा लेता है। उसका फ्रेंड उससे कहता है तुम इस लड़की के लिए मुझसे झगड़ रहे हो। ये देखकर जंगशा उससे कहता है मेरी कैट से दूर रहो, मेरे अलावा इसे और कोई नहीं छू सकता। शाखा उससे कहता है ये हम दोनों का मैटर है। उसका फ्रेंड कहता है अगर कल तुम मेरे साथ वापस नहीं गए तो हम दोनों की फ्रेंडशिप हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। ऐसा कहने के बाद वो चला जाता है। शाखोई कहता है मेरी वजह से तुम दोनों के बीच फाइट हुई है ना, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। शाखोई कहता है तुम क्या कह रहे हो, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है और तुम मुझे लेकर क्यों परेशान हो रहे हो, मैं तो एक स्टूपिड कैट हूँ ना, तुम्हें मेरे लिए परेशान होने की जरूरत नहीं है और इतना काइंड होने की भी। जंगशा कहता है उसे डर है अगर वो अब अपनी काइंडनेस उसे नहीं दिखा पाया तो वो कभी नहीं दिखा पाएगा। अगली सुबह दोनों स्टेशन में बैठे हुए थे। जंगशा कहता है वो तो दो साल बाद वापस आ जाएगा, लेकिन शायद वो कभी वापस नहीं आएगा ना। शाखोई के पास इसका कोई जवाब नहीं था। वो उससे कहता है मेरे जाने का समय हो गया है और उसे बाय कहता है। जंगशा कहता है thank you, तुमने मुझे वो रिकॉर्डर ला कर दिया और शायद ये हम दोनों का आखिरी गुड बाय होगा। शाखोई से जा रहा था तभी जंगशा कहता है उसने एक सपना देखा था जिसमें वो दोनों एक साथ थे। शाखोई अपने फ्रेंड के पास जाता है। उसका फ्रेंड कहता है उसे लगा था वो वापस नहीं आएगा और उसे हग कर लेता है। शाखोई कहता है वो यही रहना चाहता है। उसका फ्रेंड उससे यांगचेंग की वजह से। शाखोई कहता है नहीं, इस बार एक और वजह है। दूसरी तरफ जंगशा भी अपनी ट्रेन नहीं पकड़ता और घर वापस जा रहा था। तभी रास्ते में उसे शाखोई मिलता है। दोनों स्माइल करते हैं और एक साथ घर वापस जाते हैं। जंगशा अपनी बहन से कहता है कि वो उसे अकेला छोड़कर अब्रॉड नहीं जा सकता, वो यहीं स्टडी करेगा। जांगचिन उसे हग कर लेती है और तीनों घर के अंदर चले जाते हैं। अगले सीन में जांगचिन ऑफिस चली जाती है और शाखोई ह्यूमन में ट्रांसफॉर्म हो जाता है। वो जंगशा से कहता है कि अब उसे भी अपने ड्रॉम में वापस चले जाना चाहिए। जंगशा कहता है तुम भी तो मुझे छोड़कर जाना चाहते थे ना, पर नहीं जा सके। शाखोई उसे अपने फर से डराने की कोशिश करता है। जंगशा कहता है अब उसे कैट से एलर्जी नहीं है।
शाखोई कहता है इसका मतलब तुम मेरी जगह पर रह सकते हो, और दोनों झगड़ने लग जाते हैं। वो एक दूसरे की तरफ देखते हैं और बहुत क्यूट लग रहे थे और इस बार उन दोनों के बीच प्यार था। और इसी स्वीट सीन के साथ इस मूवी की हैप्पी एंडिंग होती है। तो कैसी लगी आपको ये मूवी मुझे कमेंट में जरूर बताना। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thanks for watching, bye bye, take care.